Hey guys, welcome back हो गया चैनल पर। अच्छा जी, हम बात करेंगे सपना के व्लॉग पे, लखनीत के व्लॉग पे, एंड then बात करेंगे हम बीइंग ऋषि जो कि glam couple के जो हस्बैंड है उन पे हम बात करेंगे, ठीक है। दो तीन जो है चीज़ें इसमें मिक्स मैच है, तो होप्स आपको वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना लाजमी बनता है। चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब लाजमी करके जाना। सबसे पहले बात करते हैं हम सपना के व्लॉग पर। सपना ने जो है वो न्यू घर ले लिया है, मतलब रेंट का ही घर है लेकिन उसने ले लिया है, तीन चार दिन में घर आ गया है। और हम सबको पता है कि वो घर से निकल गई है, उसको ससुराल से जितने मसले हुए हैं। अभी ना मैं कुछ व्लॉगर्स के व्लॉग्स, कुछ Reaction channels के रिएक्शंस देख रही थी। इसमें एक लड़की है, I think पता नहीं कुछ रेनू नाम है, पता नहीं क्या है, वो रिएक्शन देती है। मैं उसके पता नहीं यार नाम मुझे सही पता याद नहीं होता, ठीक है ना, मुझे काफ़ी नाम में इशूज़ होते हैं। मैं ना उसकी वीडियोस देख रही थी तो उस वीडियोस में उसने जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो गंदी लैंग्वेज यूज़ की है, थ्रेट्स दिए हैं, उसको उठाने की बातें की, बहुत कुछ अजीब अजीब किस्म की बातें की हैं जो कि मुझे वाकई गलत लग रही हैं। देखो, मैं ये नहीं कहूँगी कि सपना पूरे तरीके से राइट है। हाँ, मुझे भी उसके वीडियोस में जो अभी की वीडियोस I, एक सुकून जो है इसके चेहरे पे ज़रूर नज़र आया, लेकिन हम उस सुकून को ये नहीं कह सकते कि वो गलत है, ठीक है, या वो उस सुकून को पाने का हक नहीं रखती। देखो, हर इंसान की अपनी मर्जी है, वो चाहे ससुराल वालों के साथ रहे चाहे नहीं रहे। जितना हमने वीडियोज़ में देखा है, मैंने अब भी कहा है कि हमने एक तरफ की सच्चाई देखी है, दूसरी तरफ की सच्चाई हमें नहीं पता। हो सकता है जब दूसरी तरफ की सच्चाई निकल के आए तो गलती सपना की भी नज़र आए, लेकिन अब भी जितना कुछ गलत होता है, जितना कुछ लगता है कि नहीं यार सपना यहाँ पे थोड़ा सा कर सकती थी, सपना के जिस चीज़ पे पॉइंट बात उठानी थी हमने उठाई है, लेकिन किसी भी लड़की को थ्रेड करना या ये बोलना कि तुम्हें उठा के ले जाएंगे, तुम बदनाम कर रही हो, ये देखो हुआ तो है ना, रिकॉर्डिंग्स ऐसा तो नहीं बन गई, रिकॉर्डिंग्स हुई हैं, चाहे वो किसी भी बेस पर। मैंने उस दिन भी कहा है, औरत जितनी भी ज़बान दराज हो, मर्द को कोई हक नहीं मिलता है कि उसको हाथ उठाया जाए। ना ये हक औरत को मिलता है और ना ही ये हक मर्द को मिलता है कि आप एक दूसरे पर हाथ उठाओ। आपकी नहीं बन रही, जस्ट सिंपल आप एक दूसरे को छोड़ सकते हो, आपके पास छोड़ने का रास्ता है, तो हाथ उठाने का रास्ता ना औरत के पास है ना मर्द के पास है। तो हाथ तो उठाना किसी भी किस्म से, काफ़ी लोग बोल रहे हैं कि इसने बहुत वीडियो कट कर करके लगाई है ऑडियो, यकीनन यही बदतम, भाई मैंने उस दिन भी कहा बदतमीज़ी थी तो उसका सीधा सीधा था कि आप छोड़ सकते हो, आपके पास छोड़ने का ऑप्शन है। मारने का हक आपको किसने दिया? बीवी को मारने का हक तो आप रखते ही नहीं हो, औरत को मारने का तो दिया ही नहीं गया भाई। सीधा सिंपल हमारे कुरान में भी हुक्म है कि अगर आप नहीं हैंडल कर पा रहे हो यानी नहीं बन पा रहे तो it's okay, आप लोग अलग हो जाओ। मारने का हक तो औरत को कहीं से भी नहीं दिया गया, ना किसी भी रिलीजन में नहीं दिया गया, ठीक है, ना किसी रिलीजन में दिया गया, ना किसी आ, मुल्क में दिया गया, कहीं भी औरत को मारने के लिए आपको कोई भी कानून आपको बचा नहीं सकता है, ठीक है। तो इस बात को हमें याद रखना चाहिए। जो भी औरतें बोल रही हैं ना कि इसने भड़काया था, इसने इसलिए हाथ उठाया, जितना भी औरत भड़काए आपको हाथ उठाने का हक है ही नहीं, आप सिंपल छोड़ सकते हो। और भाई नाइन्टी परसेंट लड़कियां जो है ना इंडिपेंडेंस की वजह से ही झेल रही हैं, मैंने उस दिन भी कहा, क्योंकि औरत इंडिपेंडेंट नहीं है ना, इसलिए औरत झेलती है और औरत ज़्यादा झेलती है। मैं ये नहीं कहूँगी कि हर औरत झेलती है, काफ़ी औरतें ऐसी हैं जो झेलवाती भी हैं, मर्दों की ज़िंदगी हराम करके रखती हैं, लेकिन भाई बहुत औरतें सिर्फ इसी वजह से झेल रही होती हैं क्योंकि वो इंडिपेंडेंट नहीं होती हैं। और ये मर्दों का माशरा है, हमें ये सब बात को हकीकत रखनी चाहिए। हम पता नहीं डिल्यूजन वाली दुनिया में रहते हैं भाई, जहाँ पर हमको औरतें जो है ना वो बहुत ज़्यादा ऊपर नज़र आ रही होती है, औरतें जो है बहुत ज़्यादा ज़ालिम नज़र आ रही है। भाई माशरा ये मर्दों का ही है, आज भी औरतें बहुत बर्दाश्त करती हैं, गलत औरतें भी होती हैं बहुत जगहों पर, लेकिन बर्दाश्त भी औरत ही सबसे ज़्यादा रख करती है भाई। सहन शक्ति औरत में ही जितनी है, मर्द का एक थप्पड़ जो औरत बर्दाश्त करती है ना, पता है मैंने ऐसी औरतें भी देखी हैं जो ये बोलती हुई नजर आती है कि यार मारता है कम से कम दो वक्त की रोटी और छत तो दी हुई है, मेरे बच्चों को सुकून तो दिया हुआ है ना, कोई नहीं मारता ही है ना, ऐसी भी औरतें मैंने देखी हैं। तो यार ये ना बोलो कि औरत बर्दाश्त नहीं करती है, करती है, हर औरत बर्दाश्त करती है। अब रही सपना की बात, उसके चेहरे पे काफ़ी लोगों को सुकून नजर आया, उस पर भी बात हुआ कि ये तो चाहती ही यही थी ना भाई, क्यों नहीं चाहेगी, मुझे ये बताओ क्यों नहीं चाहेगी? जितना उसने कुछ झेला है वो अपना हक रखती है, वो किस हक से रहा है? हाँ ठीक है, अगर उसका ये निकलने की स्ट्रेटजी थी कि उसको ये निकलना था और इसने ये सब कुछ बवाल इसलिए मचाया, ये ऑडियो इसलिए लीक हुई, तो यहाँ पर ये गलत है, ठीक है, यहाँ पर ये गलत है भाई। तुम्हें निकलना था, तुम गंदा किए बगैर भी निकल सकती थी, लेकिन चलो ठीक है। लेकिन भाई अगर उसके चेहरे पर ये सुकून है तो it's okay, वो ये सुकून डिजर्व करती है। उस दिन भी काफ़ी लोग इसके इस बात पर ही टॉप, इसको तीसरी शादी, भाई इसकी तीसरी शादी क्यों उतना ब्लंडर है? अभी तो उसने कभी तीसरी शादी का कहा नहीं है, और अगर कल को वो करती भी है तो उसका पूरा हक है यार, क्यों उसका हक नहीं है? मर्द को हक सारे दिए हुए, मर्द चार शादियां भी करे तो भी कोई बोलने वाला नहीं है, औरत अगर तीसरी शादी भी कर रही है तो उसको बोलने वाले आ गए। क्या उसको कम सुनने को मिला गया है? अभी मैं रिसेंट जो है मुझे एक लड़की ने मुझे ना कमेंट में एक व्लॉग जो है सपना का भेजा था, जिसमें सपना ने जो अभी जो रेखा जो उसकी बहुत ज़्यादा जो बन रही है, बहुत ज़्यादा उसके लिए सपोर्ट दिखा रही है, लेकिन उसका एक व्लॉग भेजा था जहाँ पर उसने उसकी क्लिप शेयर की थी, जहाँ पर वो लड़की क्या कुछ नहीं बोली, अपशगुन है और क्या बोला उसको कि हाँ दो बेटे तो खा गई, अब तुम्हारा बेटा भी खा जाएगी। मतलब जब उसके रिश्तेदार ही इस तरीके से बोल रहे हैं तो, तो सोचो लोग उसको किस तरीके से ट्रीट करते होंगे। ये मैंने कहा है, पहले भी कहा है कि जिस बीवी के दो हस्बैंड उसके हाथों के नीचे से चले गए, मतलब तो उसको दुनिया का कुछ नहीं, और वो भी गांव जैसे जहां पर ऑलरेडी लोगों की सोच बहुत छोटी होती है। अगर किसी ने कहा ना कि गांव के लोगों की सोच छोटी नहीं होती, मैंने बहुत मरना है भाई, होती है, बहुत सारे लोगों की सोच छोटी होती है, वो आज भी बैकवर्ड वाली ज़िंदगी में रहते हैं, उनकी सोच थोड़ी सी छोटी होती है बनस्बत शहर वाले से। बहुत काफ़ी लोगों को होंगे जो ठीक हो गए होंगे, लेकिन अगर आप पैरामीटर रखो ना तो वहाँ पर आपको मिलेगी, क्योंकि मैं हकीकत पे बात करती हूँ, मैं डिल्यूजन वाली दुनिया में नहीं रहती बाबा। मैं वो ये नहीं बोलती कि नहीं अब सब कुछ सुधर गया है, बहुत परफेक्ट दुनिया है और दुनिया तो बिल्कुल हमारे सपनों वाली हो गई है। भाई हकीकत दुनिया से थोड़ा सा बाहर निकलो, लग पता जाएगा।
तो हकीकत है दुनिया में यही है। वो सुकून मुझे उसके चेहरे पे काफ़ी दिन बाद देखने को मिला है, जो उसका राजवीर के साथ चेहरे पे देखने को मिलता था ना, वो सुकून उसका एक अलग किस्म का सुकून है, क्योंकि वो एक मेंटल टॉर्चर में थी। अब वो किसी भी किस्म का मेंटल टॉर्चर हो यार, अगर वो बर्दाश्त भी करी तो वो क्यों करे बर्दाश्त? अब तो ना उसके शौहर किस लिए बर्दाश्त करे, क्यों बातें उनकी बर्दाश्त करे? लड़की को क्या सुनाने के लिए लाया जाता है? नीचे कमेंट में तुम थोड़ा सुन लेती थोड़ा। अगर बेटे उन्होंने खोए हैं तो यहाँ पर हस्बैंड इसने भी खोया है, दोनों अपनी अपनी जगहों पर दुखी हैं, दोनों की ज़िंदगियाँ ख़त्म हुई हैं, दोनों ने अपनी अपनी ज़िंदगियाँ ख़त्म की हैं, ठीक है, दोनों की ज़िंदगियों में एक फुल स्टॉप लगा है। लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि एक दूसरे की ज़िंदगी को हराम कर दिया जाए। अगर अगर वो घर में रह रही है तो उसको भी पूरा हक बनता है कि आप उसको भी बर्दाश्त करो, आप उसको भी साथ दो, आप उसके लिए भी स्टैंड लो। लेकिन वो लड़की इतना टाइम जितना भी रही, अब काफ़ी लोग ये इसके निकलने के बहाने थे, इसको घर से निकलना था, ठीक है भाई वो हक रखती है ना, कितने टाइम बर्दाश्त करेगी। ऐसा तो नहीं है कि बातें नहीं सुनाई जाती, मुंह तो हमने खुद देखे ना उनकी वीडियोज़ में बने हुए, ऐसा तो नहीं है कि नहीं बने हुए, फिर ये तो हमारे सामने ही है ना। चलो हम बोलते सपना की ज़बान होगी, लेकिन मुँह तो हमने खुद ही देखे ना बने हुए उनके। तो भाई ये चीज़ है और ये चीज़ रहेगी, फैक्ट है, फैक्ट रहेगा। हाँ दूसरी तरफ का पॉइंट हो सकता है थोड़ा बहुत चेंज आए, वो जब भी आएगा उस पर हम तब रिएक्शन देंगे, लेकिन जो फिलहाल दिख रहा है वो यही दिख रहा है कि सपना चलो ठीक है। देखो ज़िंदगी में हमेशा बोलती हूँ, जब चीज़ें बहुत सारी आपकी ख़राब हो रही हो ना, यानी एक रिलेशन जिधर आप रह रहे हो, आपका जो उसके साथ आप सास ससुर के साथ रह रहे हो, आपका वो रिलेशन भी ख़राब है, आपका अपने हस्बैंड के साथ भी रिलेशन ख़राब है, तो ठीक है यार आप अलग हो सकते हो। अलग होना कोई दुनिया अलग करने की बात नहीं कर रहे हो आप, कोई मतलब कि ऐसा लगता है जैसे अलग होने का मतलब लोगों ने ना बहुत अजीब बना दी है। भाई मैं साथ ही रहती हूँ क्योंकि कमेंट बॉक्स में आ जाएगा हाँ तुम अलग रहती हो ना इसलिए तुम अलग होने के फ़ायदे देखो दोनों तरफ के, अलग होने रहने के भी बहुत फ़ायदे हैं और जॉइंट फैमिली के भी बहुत फ़ायदे, तो फ़ायदे हर तरफ है और नुकसान भी है दोनों जगहों के। जॉइंट फैमिली के नुकसान अपनी जगह पर, जॉइंट फैमिली की पाबंदियाँ अलग जगह पर है। भाई हर लड़की या हर कपल जो है अपनी ज़िंदगी में एक प्राइवेसी चाहता है, एक थोड़ी सी आज़ादी चाहता है। अगर उस घर में उसको वो आज़ादी और वो प्राइवेसी नहीं मिलेगी तो वो अलग होने की सोचेगा ही सोचेगा। सीधा सिंपल सा फंडा यही है। अगर पेरेंट्स ये चीज़ समझ जाएं और वो उनकी ज़िंदगी में वो चीज़ दे दें तो वो नहीं होगा। और वही चीज़ सपना के साथ होती, अगर सपना को ज़िंदगी में इतना कुछ दे देते, वो जितना भी उनको देना था उसको संभाल लेते। देखो तुम्हें दुख है, मैं मानती हूँ उनके माँ बाप को बहुत ज़्यादा दुख है कि उन्होंने भी अपने दो बेटे खोए हैं, लेकिन उतना ही दुख सपना को भी तो है ना, उसके सामने भी तो दो दो छोटी बेटियां हैं ना। मतलब भाई ठीक है तुम्हारा सपना से बुराई हो सकती थी ना, सपना से तुम गलत समझ सकते थे, लेकिन वो बेटियां तो तुम्हारी अपनी थी ना, वो बेटियां वो जो पोतियां थी वो तो अपनी थी ना, उसके लिए तो जिगर चलता है भाई। अब जब वो चली गई हैं तो क्या उनका घर सूना नहीं होगा? मतलब इस एज में आके इनके लिए भी तो ये सब कुछ अजाब होगा ना। मतलब इतना बड़ा फैसला अगर उन्होंने भी करने दिया है तो उन्होंने कैसे करने दिया? मतलब कि ठीक है मैं समझती हूँ कि आप किसी के बातों में आ भी जाओगे, लेकिन एक टाइम पर उनको भी रियलाइज़ हो जाएगा कि ये गलत हुआ है, दोनों फैमिली को रियलाइज़ होगा, लेकिन उस वक्त तक शायद बहुत बात आगे जा चुकी होगी। सपना अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मूव ऑन, क्योंकि देखो वो जवान खून है, जवानी में मूव ऑन करना बहुत ईजी होता है बनिस्बत बुढ़ापे में मूव ऑन करना। इनके लिए मूव ऑन आगे जाके शायद बहुत मुश्किल हो सकता है।
अभी तो वो बड़ा नॉर्मल से कैजुअल बिहेव कर रहे हैं कि हाँ क्या हुआ, बहू चली गई ना, जहाँ इतने बेटे मैंने भेज दिए, दो बेटे भेज दिए, वहाँ अगर बहू और पोतियाँ भी चली गई तो क्या होता है, अभी हम अकेले सुकून से रहेंगे। लेकिन एक वक्त आता है जब अकेले घर आपको काट खाने को दौड़ेगा, जब आप अपनी बच्चियों को मिस करोगे, जब आप इन बेटियों को मिस करोगे। तो गलती देखो जिधर भी जिसकी भी होगी, जो भी गलत है, चाहे सपना गलत है, चाहे इसके जो भी गलत है, सास ससुर गलत है, क्योंकि जो ऑडियंस बहुत एक तरफ का सुन के अंधभक्त को इतना सपोर्ट कर रहे हैं ना, तो अंधभक्त भी नहीं बनना चाहिए आपको। और बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं जिनको पॉइंट नहीं हटाना चाहिए। ठीक है, मुझे लगता है इस टाइम पर सपना बहुत ज़्यादा सर्वाइव किया और सपना ने किया भी, ऐसा नहीं है कि नहीं किया सपना ने सर्वाइव, लेकिन हर वक्त ये नहीं होता कि सब सब ब्लेम उठा के जो उसके सास ससुर पर सबने डाल दिया कि वही गलत है, वही ऐसे है। नहीं यार, ज़िंदगी है, हो सकता है कुछ गलतियाँ सपना से भी हुई हों, कुछ गलतियाँ उनसे भी हुई हों, लेकिन हाँ उन्होंने ये कोशिश ज़रूर की है हमेशा कि सपना इस घर में ना रहे, वो मुझे लगती है फील हुई है थोड़ा बहुत। तो खैर बहरहाल आगे जाके देखेंगे जो भी होगा जैसा भी। अच्छा अब बात आते हैं लखनीत के लाइफ पे, लखन के लाइफ के ऊपर, ठीक है। वहाँ पर वो आके ये कहता है कि जो लोग इसके बारे में आके थ्रेट कह रहे हैं आप उन पर जो है वो केस वगैरह करो। ठीक है, मुझे भी लगता है कि जो थ्रेट दे रहे हैं ना उन पर तो बिल्कुल केस करना चाहिए। भाई होते कौन हो आप थ्रेट देने वाले किसी भी लड़की को। लेकिन मुझे एक पॉइंट में जाके उससे थोड़ा सा वो हुआ है, वो बोलता है यानी जो इंसान सोशल मीडिया पर अपनी चीज़ें प्रोवाइड कर रहा है आप उस पर कोई कमेंट ना करो। वो कैसे पॉसिबल है यार, वो तो हो ही नहीं सकता ना। एक तरफ आप चाहते हो हम सोशल मीडिया पर सब कुछ अपलोड करें, लेकिन हम हेट ना बर्दाश्त करें, हमें सपोर्ट किया जाए, हमें हर चीज़ में ये कहा जाए कि हम राइट हैं, सामने वाला गलत है, यानी हम जो कह रहे हैं वो ठीक है, सामने वाला पूरा का पूरा गलत है। ये कैसे हो सकता है? मतलब आप अपनी ऑडियंस से इस किस्म की हाइपोक्रेसी कैसे जो है वो एक्सपेक्ट कर सकते हो यार? नहीं कर सकता। एक नॉर्मल बंदा जो पूरी सेंस रखता हो वो तो कम से कम इस किस्म की हरकत नहीं करता। हाँ ठीक है, आप सपना का सपोर्ट कर रहे हो, आप कह रहे हो सपना को, सपना बिल्कुल ठीक है, सपना का सपोर्ट करना भी चाहिए क्योंकि इस टाइम पर उसको एक भाई की ज़रूरत बहुत ज़्यादा होगी। इसको सपना के लिए बहुत हार्ड टाइम है क्योंकि घर ढूंढना, घर पर रहना, रेंट का घर, फिर मुझे इतना पता है कि वो सर्वाइव कर जाएगी। उसके पास यूट्यूब बहुत पावरफुल है इस टाइम पर, वो यूट्यूब से बहुत अच्छा अर्न करेगी क्योंकि लोग ऐसे लोगों को सपोर्ट भी बहुत करते हैं। ऐसा नहीं है कि सपना को सपोर्ट नहीं किया जाएगा, सपना को बहुत सपोर्ट किया जाएगा और अच्छी बातें करना भी चाहिए यार। उसकी दो दो बेटियां हैं तो सपना को सपोर्ट बहुत अच्छा मिलेगा और वो सर्वाइव बहुत जल्दी कर जाएगी इंशाल्लाह। वो बहुत जल्द अपना घर, अपने आप को पूरा बिल्डअप कर लेगी। मुश्किलात ज़रूर आई हैं उस पर, वो बिल्कुल खाली चार कपड़ों में समझो बाहर आई है, उसके पास कुछ नहीं है अपना, कोई प्रॉपर्टी नहीं है, कुछ भी नहीं है, बस थोड़े बहुत जो भी पैसे हैं वो भी अभी उसके फंसे हुए हैं। जब तक वो नहीं आएंगे तब तक वो इंशाल्लाह यूट्यूब से वो इतना अच्छा अर्न कर लेगी कि वो अपनी बच्चियों को एक अच्छी एजुकेशन, एक अच्छी ज़िंदगी और एक सुकून वाली ज़िंदगी, उसके खुद को भी देख के ना ऐसा मेंटल रिलैक्स फील हो रहा है। मुझे भी लग रहा है कि यार जब दोनों फैमिलीज में इतनी ज़्यादा मसले थे, अब वो भी अपना सुकून से रहेंगे, ये भी अपना सुकून से रहेगी। मेंटल पीस बहुत ज़रूरी है आपके लिए। सबसे बड़ी बात यह है कि वो मेंटल पीस उसके चेहरे पे नज़र आ रहा है। चेहरा हर बात का गवाह होता है और वो गवाही उसके चेहरे पे दिख रही है। भले उसको दुख ज़रूर था लेकिन उस घर को छोड़ने का, लेकिन कहीं ना कहीं वो अब खुश है उस चीज़ को, अपने इस डिसीजन इस डिसीजन पे कि नहीं यार मैं अब सुकून में हूँ, मुझे एक जो सुकून जो मैंने अपनी ज़िंदगी में पूरा मिस किया है। और यहाँ पर जो भी औरतें चाहे जो भी हो, वो अगर थ्रेट दे रहे हैं या सपना को गालम गलोच कर रहे हैं, कहीं से हक नहीं बनता है। हम रिव्यूअर का काम रिव्यू करना है, ठीक है, हम हर पॉइंट्स पे हक उठाने का हक रखते हैं, लेकिन किसी को थ्रेट करना ये जुर्म है और ये जुर्म की सज़ा आपको मिल सकती है। रिव्यू करना जुर्म नहीं है, लेकिन ये जुर्म है कि अगर आप किसी को बैठ के यहाँ पर वो इल्ज़ाम लगा रहे हो या आप किसी को उठाने की धमकी दे रहे हो, किसी को मारने की धमकी दे रहे हो, कुछ भी ऐसी धमकी धमकी दे रहे हो ना, तो वो जुर्म है, क्राइम है, आपको उसकी सज़ा मिल सकती है। आप बहुत फेस कर सकते हो चीज़ें, और ना भी करो तो लेकिन आपको उसे काम करना ही क्यों है। जो काम आपका रिव्यू करना जो सिंपल काम है वो बंदा करे ना भाई, ऐसे पंगे में काहे पड़ना है, मुझे तो ये समझ में नहीं आता। मतलब मैं यहाँ पे बैठ के करूँ, मैं बोलूँ अगर सपना ने ये किया तो मैं उसको उठा लूँगी, भाई क्यों बोलना है। ठीक है, जो आएगा जैसा चैनल पर आएगा हम वो देखेंगे और उसके बाद हम अपना रिव्यू देंगे, लेकिन उस चीज़ पर हम उसको बोल दें कि इसने ये किया अब तो उसको मार देना चाहिए या उसको उठा देना चाहिए, it's not a fair यार, मुझे नहीं लगता ये कोई फेयर वाली बात नहीं है, ये गलत है और गलत ही रहेगा। तो गलत को चाहे वो रिव्यूअर हमारी कैटेगरी के हों, मतलब जो रिव्यू हम करते हैं वही वो काम कर रहे हैं, लेकिन गलत को गलत बोलना चाहिए और इतनी हिम्मत तो आप में होनी ही चाहिए। बाकी लखन की लाइफ में इतना ज़्यादा कुछ था नहीं, मतलब यही सब कुछ था। थोड़ा सा वो गुस्से में नज़र आ रहा था, अजीब उसको थोड़ा सा मूड भी इसका थोड़ा सा मुझे लग रहा था कि ऑफ है, अब किस बात को लेकर है क्या नहीं है, लेकिन वो थोड़ा सा फ्रस्ट्रेटेड भी नज़र आ रहा था। मतलब कि उससे पूछा गया जब नीतू दी कहाँ है, तो उसने उसका भी बड़ा मिला जुला जवाब दिया, अजीब से ही जवाब दिया। तो मतलब मुझे लाइफ उसकी कुछ समझ नहीं आ रही थी, ऐसा लग रहा था जैसे ज़बरदस्ती की लाइफ थी, काफ़ी है तो प्रेशर था उसके ऊपर कि नहीं लाइव करो आप, सपना के बारे में आपने कुछ बोला नहीं, क्योंकि हर वीडियो में उसके बारे में आ रहा था कि आपने सपना के बारे में नहीं बोला है। तो मुझे लगता है ज़बरदस्ती की लाइफ थी जिसमें उसने कोई सपना को बस इतना कहा कि मेरा फुल सपोर्ट है, ये है वो है, और मैं मिलने भी गया था, लेकिन कुछ ऐसा लगा नहीं। जैसे जिस तरीके से मैंने उनके व्लॉग्स में दूसरे लोगों के लिए देखा है, वो एक सपोर्ट सिस्टम, वो मुझे कहीं सपोर्ट सिस्टम फील नहीं हुआ उसका। यानी एक जो बंदा दिल से कर रहा होता है ना वो नज़र आता है, और इस बंदे का किया हुआ तो मुझे दिल से नज़र आता है। अभी रिसेंट आपको पता होगा जो उसने अपनी बहन बनाया था जिसको, और उसकी डेथ हो गई, उसमें वो गया कि लखन और नीतू दोनों गए थे, तो वो फील होता है, एक हार्ट सबको फील हो जाता है कि एक बंदा दिल से कर रहा है और एक बंदा दिल से नहीं कर रहा है। एक और बात ना जो बहुत ज़्यादा उठाई जा रही थी सपना के ऊपर कि सपना लालची है, उसको अभी भी अपने हस्बैंड चले गए फिर भी जो है उसको ज़मीन की और जायदाद की पड़ी हुई है। भाई देखो, लोग उठाने वाले बातें हैं, मैंने बहुत सारी चीज़ें पॉडकास्ट में भी सुनी है, बहुत सारे उसको कमेंट्स में भी रीड की है। तो भाई वो क्यों ना ले, मतलब क्यों क्या ज़िंदगी ख़त्म हो गई? आप उसके माँ बाप को ये बात नहीं बोल सकते जिनके पास कुछ नहीं बचा है, जिनके दोनों बेटे चले गए, पोतियाँ चली गई, वो फिर भी अपने ज़मीन और जायदाद के लिए इतना लड़ रहे हैं, उसके पास तो पूरी ज़िंदगी पड़ी है, तो क्या वो ज़मीन और जायदाद के लिए नहीं लड़ सकती है? क्या वो बोल नहीं सकती? क्या वो अपना हक नहीं मांग सकती? बिल्कुल मांग सकती है, उसका हक बनता है, उसकी बच्चियों का पूरा का पूरा हक बनता है और वो उनसे नहीं छीन सकते। ये हक कोई नहीं छीन सकता, कोई भी नहीं छीन सकता उसका हक। तो ये हक बनता है उसका और उसकी बच्चियों का। तो मुझे समझ में नहीं आता क्यों एक लड़की से ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि अगर उसका हस्बैंड मर गया तो बस अब उसकी ज़िंदगी ख़त्म है, बस अब वो भी मर जाए, वो भी सूली पे लटक जाए। ये कैसी, ये लोगों की थिंकिंग मुझे नहीं समझ में आती है सीरियसली यार, कि एक लड़की जिसका ऑलरेडी हस्बैंड चला गया, छत चली गई उसके घर से, वो बेघर हो गई। चलो ये तो मैं बोलती हूँ सपना के पास तो एक सपोर्ट है, उसके पास यूट्यूब है, उसके पास दिल हल्के करने को यूट्यूब के पूरे लोग बैठे हैं, लेकिन ऐसी हज़ारों लड़कियां होंगी जो ये सब कुछ से गुजर रही होंगी, जिनके पास कुछ नहीं होगा, जो घर से निकाल दी जाती होंगी, वो कैसे सर्वाइव करती होंगी? It's not a easy भाई, औरत के लिए बहुत मुश्किल है घर, ज़िंदगी बहुत मुश्किल है। मैंने औरत को बहुत मुश्किल देखा, ऐसा नहीं मर्द को यहाँ पर मैं मर्द को निगलेक्ट नहीं कर रही, मर्द के लिए भी बहुत ज़िंदगियाँ मुश्किल होती हैं। ऐसा नहीं है कि मर्द बहुत ईजी ज़िंदगी जी रहे होते हैं, नहीं, मर्द हमेशा जो है वो अपने से हमसे कम ही पहनते हैं और अपने बीवी बच्चों को बहुत कुछ अच्छा प्रोवाइड करते हैं, तो मर्द का भी अपना पूरा है। लेकिन औरत शायद बहुत ज़्यादा मजलूम होती है काफ़ी। कल उस दिन मैंने कहा तो कहा किस दुनिया में रह रही औरत को मजलूम नहीं होती, और अगर आप डिलीजन वाली दुनिया में रह सकते हो तो रह सकते हो। ये हमने अपनी एक दुनिया बनाई हुई, औरत बहुत ताकत वाली है, इसीलिए हम उसको दुख पे दुख दिए जाते हैं और सोचते हैं उसके अंदर तो बहुत ताकत है ना, वो तो झेल लेगी, वो तो झेल लेगी। तो ये थोड़ा सा हमारी सोसाइटी वालों का भाई सोच है, हम क्या कर सकते हैं। अच्छा जब हम थोड़ा सा आ जाते हैं glam couple के बारे में। glam couple के बारे में एक न्यूज़ चल रही है कि शायद वो प्रेग्नेंट है, जो कि लड़की है वो प्रेग्नेंट है हिमांशी, इस वजह से वो लोग अभी दूर हैं। और हिंट जो है वो हिमांशी ने, जो हिम हिमांशी बोल रही हूँ तौबा, वो जो ऋषि है उसने अपने व्लॉग में दे दी है कि मैं फ़ादर बनने वाला हूँ, ये वो इस तरीके की हिंट एक व्लॉग में देखती हूँ जहाँ पर वो फादर बनने का कुछ बात को लेकर बोलता है कि मैं तो अभी खुद बच्चा हूँ, ये वो, और आप देखो एक गलती को लेकर आ गए हो, मैं ये गलती नहीं कर रहा, ये वो, उस तरीके से इसने कमेंटबाजी की है, जहाँ पर काफ़ी लोगों को ये फील लगना शुरू हो गया कि शायद जो है वो हिमांशी प्रेग्नेंट है, इसीलिए वो थोड़ा रेस्ट मोड में गई है अपने माँ के घर, ये वो। भाई इधर divorce की न्यूज़ें चल रही है, कभी प्रेगनेंसी की न्यूज़ चल रही है, तो ये Vloggers का भी अपना ही नशा है भाई, ये अपने ही नशे चल रहे होते हैं इनके, कुछ ना कुछ ये लोग हिंट दे देते हैं, उसके बाद ऑडियंस जो है वो लग जाती है बातों में कि यार नहीं ये प्रेग्नेंट है, नहीं इनकी divorce हो रही है, तो ये इनको हिंट देना होता है, उनको पता है कि भाई हिंट देना है। अब उसका divorce के हिंट थोड़ा काम नहीं करी थी ना, इसलिए इसने थोड़ा सा प्रेगनेंसी रूमर्स लगा दिए। तो अगर उस वीडियो को जाकर देखो तो वहाँ पर आपको बहुत सारे कमेंट्स मिल जाएंगे कि शायद गुड न्यूज़ आने वाली है, साथ रह नहीं रहे, गुड न्यूज़ कैसे आएंगे। और हिमांशी में कोई चेंज ऐसा नज़र आया नहीं है कि जिस पर इसको देखा जाए कि वो कोई प्रेग्नेंट है या नहीं है, तो मुझे नहीं लग रहा कि वो प्रेग्नेंट है, लेकिन भाई फिर भी कुछ नहीं कह सकते हैं। लेकिन प्रेगनेंसी वाली तो कोई चांसेस लग नहीं रहा है, और फिलहाल तो इतना टाइम से वो दूर हैं तो उसमें तो पॉसिबल ही नहीं है प्रेगनेंसी। लेकिन हिंट ज़रूर दी है जिसके अंदर मुझे लग रहा है कि उसने तो, मुझे तो वो हिंट लग रही है कि उसको प्रेगनेंसी नहीं चाहिए, इसलिए वो हिंट दी है उसने। लेकिन काफ़ी लोगों को लग रहा है कि नहीं ये प्रेग्नेंट है इसीलिए हिंट दी है। तो कमेंट में आप ज़रूर बताना कि आपकी क्या राय है। And thanks for listening, watching, take care. और दोनों टॉपिक्स पर आप बताना, क्या लखन की वीडियो पे भी आपको भी देख के लगा कि वो ज़बरदस्ती की वीडियो बनाई गई है, या सिर्फ मुझे ही फील हुआ है, या मैं अकेली पागल हूँ, या सबको फील हुआ है कि नहीं भाई लखन की वीडियो जो है वो वाकई ज़बरदस्ती वाली लग रही है। और सपना के भी पॉइंट्स ऑफ व्यू ज़रूर शेयर कीजिएगा, जो भी हुआ है जैसा भी हुआ है। And thanks for listening, watching, take care, bye bye, अल्लाह हाफिज़।